हाय फ्रेंड्स, मैं ParvinderKhari. फ्रेंड्स, आज की हमारी गेम अभिषेक उपाध्याय जी की वीडियो रिकमेंडेशन है। उन्होंने मुझसे अभी हाल फिलहाल में चल रहे FIDE वर्ल्ड चैंपियनशिप टूर्नामेंट के क्वार्टर फाइनल्स की एक गेम के ऊपर वीडियो बनाने के लिए कहा था। India versus France, Nihal Sarin versus Jules Moussard. Friends, इन दोनों खिलाड़ियों के बीच में गेम खेली गई थी। वैसे फ्रेंच खिलाड़ी Jules की रेटिंग यहाँ 2634 थी, वहीं Nihal Sarin की रेटिंग 2616 है। लेकिन इस गेम को शुरू करने से पहले मैं यहाँ बोर्ड को एक बार रीशफल कर देता हूँ, क्योंकि ब्लैक पीसेस के साथ Nihal Sarin खेल रहे थे। ई फोर के साथ यहाँ Jules ने शुरू किया, जी सिक्स यहाँ Nihal Sarin ने खेला, then हुआ D four, bishop G seven, knight C three, then हुआ D six, bishop E three, तो A six, H four, then H six यहाँ Nihal Sarin का मूव आया। क्वीन गई डी टू स्क्वायर पर for white, then knight D seven, और इसके बाद यहाँ Jules ने कैसल किया towards long side, then B five obvious है, पॉन पुश होंगे ही होंगे, किंग गया बी वन स्क्वायर पर, then bishop B seven, F three, तो रुक सी एट स्क्वायर पर, नाइट एच थ्री, then हुआ सी फाइव, तो D takes C five, knight takes D five, तो बिशप आया डी फोर स्क्वायर पर, नाइट एफ सिक्स, then हुआ A three, knight E six, then bishop आया ई थ्री स्क्वायर पर, बिशप पर अटैक था, नाइट आया डी सेवन स्क्वायर पर, और यहाँ कम से कम इस सी फाइव स्क्वायर पर वाइट के नाइट के लिए एक अच्छी आउटपोस्ट फिलहाल तैयार हो चुकी है, नाइट डी फाइव, लेकिन उससे पहले यहाँ वाइट ने किया नाइट सी फाइव, ऑब्वियस है जो एक्सेप्टेड था, then हुआ सी थ्री। सी थ्री ना करके अगर वाइट यहाँ बी थ्री के ऑप्शन को ऑप्ट करता तो शायद ज़्यादा बेटर होता, लेकिन ये डेडली डायगोनल ज़रूर परेशान करती आने वाले समय में वाइट को यहाँ से। खैर, यहाँ सी थ्री को पुश किया गया, क्यों? क्योंकि एक्सपेक्टेड था यहाँ पर ब्लैक अपने नाइट को ए फोर स्क्वायर पर ले जाकर प्रेशर बनाएगा इस सी थ्री पॉन पर, और काफ़ी स्ट्रॉन्ग प्रेशर आप यहाँ देख सकते हैं। बिशप की फायरिंग लाइन भी आ रही है, नाइट भी यहीं पर है और रुक भी यहीं पर, और वाइट के डिफेंसेस क्या है, बिशप और ये नाइट, जिस नाइट को बड़े ही प्यार से एलिमिनेट भी किया जा सकता है। वेल, वो लेकिन काफ़ी लंबी बात है। वाइट ने पहले अपने रुक को सी वन स्क्वायर पर लिया ताकि यहाँ इस सी थ्री स्क्वायर का अच्छे से डिफेंस किया जा सके। Knight at E goes to C five, black की प्रिपरेशन यहाँ पूरी हो चुकी है और वाइट को इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए अपने किंग को ए टू स्क्वायर पर लेकर चले जाना चाहिए था, बेटर पोजीशन होती है। लेकिन क्वीन के डी वन स्क्वायर पर आने के बाद वीक पोजीशन हो जाती है इस सी थ्री पॉन की, और इसी बात को देखते हुए पहले यहाँ पर Nihal Sarin ने बिशप टेक्स डी फाइव किया, नाइट एलिमिनेट हुआ, ए टेक्स डी फाइव करने के बाद हुआ नाइट टेक्स बी टू, और अपना एक पूरा पीस सेक्रीफाइस किया है पॉन के बदले में। किंग टेक्स बी टू होने के बाद हुआ नाइट ए फोर चेक, और फिर दोबारा प्रेशर बना इस सी थ्री पॉन पर। और अब यहाँ से किंग के जाने के लिए दो बेटर स्क्वायर है, ए वन या A two, whatever it is, आप इसे बी वन को भी रिकमेंड कर सकते हैं ए टू के प्लेस पर। लेकिन अगर यहाँ से ये गेम आगे बढ़ती है तो नाइट टेक्स सी थ्री खेला जाएगा। नाइट टेक्स सी थ्री के बाद वैसा रुक टेक्स सी थ्री हो सकता है, पहले तो क्वीन पर अटैक होगा और बिशप की बहुत डेडली चेक आएगी, जो कि गेम में ब्लैक को क्लियर डोमिनेंसी, क्लियर एज यहाँ पर देगी।
लेकिन चलते हैं गेम पर। किंग यहाँ से गया था ए टू स्क्वायर पर और यहाँ फिर खेला गया knight takes C three check और डिस्कवर्ड चेक के साथ साथ परेशानियों का सबब यहाँ वाइट के ऊपर बढ़ता हुआ। रुक टेक सी थ्री करना ही पड़ा। रुक टेक सी थ्री होने के बाद बिशप आया डी टू स्क्वायर पर और यहाँ इस बिशप पर अटैक और सरप्राइजिंगली यहाँ Nihal Sarin ने एक और गजब का मूव चला। उन्होंने अपने क्वीन को ए फाइव स्क्वायर पर ले जाकर यहाँ डायरेक्ट चेकमेट तो नहीं कहूँगा, लेकिन बहुत डेडली अटैक्स की थ्रेट चेकमेटिंग की सीक्वेंस पूरा तैयार है। तो फोर्स किया यहाँ पर बिशप से इस रुक को लेने का, यानी कि एक्सचेंज सेक्रीफाइस की कोशिश है। देखते हैं क्या होता है। Bishop takes C three white के लिए फोर्स्ड हो जाता है। क्वीन टेक सी थ्री होने के बाद क्या ये चेकमेट है? यस, इस चेकमेट का डिफेंस दो तरीकों से हो सकता है। वैसे ऑब्वियस तरीका है क्वीन को डायरेक्टली यहाँ इस बी वन स्क्वायर पर लेकर आना, जो कि खेला भी गया था, लेकिन क्वीन सी वन स्क्वायर पर भी बेटर वर्क करती, क्योंकि क्वीन टेक सी वन होने के बाद यहाँ होता bishop takes B five check. आपको इनफ मटेरियल मिल चुका है तो थोड़ा बहुत वापस देने में कोई बुराई नहीं है। ए टेक्स बी फाइव होने के बाद होता rook takes C one and that would be lenient for white. मेरे ख्याल से अगले मूव में रुक की चेक और उससे बचने के लिए ब्लैक को अपने किंग को मूव करना होता और उतनी देर में वाइट यहाँ अपने नाइट को सेंट्रलाइज करने की कोशिश कर सकता था, लेकिन यहाँ खेला गया क्वीन बी वन जो कि ऑब्वियस मूव नजर आता है, लेकिन क्वीन के बी वन स्क्वायर पर आने के बाद चेक्स का सीक्वेंस तैयार होता है। क्वीन डी टू चेक और किंग है यहाँ से बी थ्री स्क्वायर पर। मेरे ख्याल से तो Nihal Sarin के लिए समय आ चुका था कैसल करने का। यहाँ वे एक कंप्लीट पीस डाउन जरूर हैं, लेकिन आप यहाँ वाइट के पीसेस की पोजीशन को देखिए, कोई भी पीस ऐसा नहीं है जो गेम में एक्टिव पार्टिसिपेशन कर रहा हो। तो ब्लैक अपर हैंड यहाँ पर ले सकता था, लेकिन कैसल ना करके थोड़ा ब्रीदर दिया अभी उन्होंने यहाँ वाइट को, अपने किंग की पोजीशन को भी ओपन रखा। Queen takes D five with check यहाँ पर पहले ब्लैक ने किया, एक पॉन लिया, सेंटर का पॉन है, अच्छा भी लगता है लेना। वेल किंग गया यहाँ से सी टू स्क्वायर पर और इसके बाद अब ब्लैक ने कैसल किया बिशप डी थ्री। इतनी देर में वाइट को मौका मिला कि वो अपने पीसेस को सेंट्रलाइज करना शुरू कर सकता है, खासकर इस नाइट को बड़े अच्छे तरीके से बाहर निकालने की कोशिश कर सकता है। रुक सी एट विद चेक हुआ, किंग गया डी टू स्क्वायर पर और what about this bishop C three check, ये भी एक चेक का सीक्वेंस तैयार होता है और यहाँ से डेफिनेटली वाइट काफ़ी प्रेशर में रहता, लेकिन यहाँ खेला गया रुक सी थ्री। रुक सी थ्री का मूव अभी फिलहाल समझ में नहीं आता है। डायरेक्टली रुक की एंट्री, वैसे देखा जाए तो कहना यही होगा कि गेम में डोमिनेंस अपने पीसेस को एडवांस पोजीशन पर यहाँ Nihal Sarin भेज रहे हैं। नाइट गया यहाँ से ई फोर स्क्वायर पर, then queen C five, queen पर अटैक था, लेकिन फर्दर ओके यहाँ इस पॉन पर अटैक है, पॉन का डिफेंस भी नहीं हो सकता अब। तो रुक को सी वन स्क्वायर पर ले जाना भी शायद इस पॉन का डिफेंस करवा सकता था, लेकिन यहाँ नाइट के ई टू स्क्वायर पर आने के बाद रुक पर अटैक बना, यही काम यहाँ करना था Nihal Sarin को। उन्होंने यहाँ किया रुक टेक्स ए थ्री। मेरे ख्याल से पोजीशन सही होती जा रही है Nihal Sarin के फेवर में। वेल रुक आया सी वन स्क्वायर पर, क्वीन पर अटैक बना तो क्वीन गई डी फाइव स्क्वायर पर, बिशप यहाँ पिन हो चुका है। ओके, एच फाइव और एच फाइव के बाद आप यहाँ देखिए कि वाइट की गेम प्लान्स क्या है। किसी तरह से इस डायगोनल को ओपन करवाया जाए और उसके बाद रुक की चेक आए ताकि यहाँ ब्लैक थोड़ा प्रॉब्लम्स में रहे। लेकिन यहाँ हुआ queen G five check, directly इस पॉन को ले लेना था, शायद क्वीन से लिया जा सकता था। खैर कोई नहीं, देखते हैं कुछ ना कुछ होगा यहाँ पर इस गेम में, उसमें भी एक कोई ना कोई प्रॉब्लम। तो एफ पॉन यहाँ वाइट ने आगे पुश किया। क्वीन टेक्स जी टू मुझे ज़्यादा बेटर मूव लगता है, लेकिन यहाँ चला गया queen takes H five. Corner का पॉन है, दैट्स ओके. क्वीन गई यहाँ से बी फोर स्क्वायर पर, रुक पर अटैक बना, लेकिन रुक से चेक आनी ही आनी है। रुक बीच में लगा, देन रुक एक्सचेंज यहाँ Nihal Sarin ने किए। Rook takes C two with check, king takes C two, then queen I D five square पर। और अगर हम एंड गेम की बात करें तो वाइट के पास ये नाइट ज़रूर एक्स्ट्रा है, लेकिन पॉन्स के मामले में बहुत बुरी तरह से पिछड़ चुका है। पॉन्स सिर्फ वाइट के पास दो बचे हुए हैं और सिर्फ एक ही पॉन अभी तक यहाँ ब्लैक ने अपना गवाया है। तो बस अब ब्लैक को इस गेम में ज़बरदस्त वापसी के लिए अपने किसी भी एक पॉन को प्रमोटिंग स्क्वायर पर जाकर रखना है और वो गेम यहाँ जीत जाएंगे। जी थ्री, देन हुआ ई सिक्स, क्वीन गई ए थ्री स्क्वायर पर और पॉन पर चलिए अटैक तो बन ही गया है, लेकिन उससे पहले एक check I, queen C six check, pawn पर डिफेंस भी हो गया, किंग आई डी वन स्क्वायर पर, देन हुआ bishop F six. Bishop F six कहाँ जाएगा ये बिशप, देखते हैं यहाँ से। क्वीन गई बी फोर स्क्वायर पर, then king G seven, G four, then queen गई एफ थ्री स्क्वायर पर और क्या होगा यहाँ से मुझे अभी कुछ लगता नहीं। हाँ, पॉन पर अटैक जरूर बन गया है। Well, queen takes D six, queen takes G four, pawn exchange हुए फाइनली, क्वीन टेक्स ए सिक्स और यहाँ ये ए सिक्स पॉन ले ही लिया है। अगला पॉन वीक हो चुका है तो बी फोर, बी पॉन आगे पुश होगा ही होगा, क्वीन गई सी फोर स्क्वायर पर और अब पॉन का डिफेंस बन सकता है, थोड़ा मुश्किल है, बिशप से भी नहीं किया जा सकता। ब्लैक यहाँ अगर मेटल एक्सचेंज करता है तो डेफिनेटली वो बहुत बड़े डिसएडवांटेज में रहने वाला है। ये गेम ब्लैक के लिए या वाइट के लिए, दोनों के लिए पूरी तरह अपने नर्व्स को कंट्रोल करने का है। वाइट के सामने प्रॉब्लम है कि किस तरह से वो इस गेम को ड्रॉ करा पाए और ब्लैक के सामने प्रॉब्लम है कि इतनी बड़ी पॉन लीड की एडवांटेज के साथ वो किस तरह से इस गेम को जीत सकता है। यहाँ खेला गया H five, queen takes B four. चलिए एक पॉन तो कम से कम और कम हुआ यहाँ पर ब्लैक का। एच फोर, लेकिन यहाँ एक स्ट्रॉन्ग पासर मिल चुका है फिलहाल ब्लैक को। क्वीन गई ई फोर स्क्वायर पर, डिफेंस भी हो गया। एच थ्री, देन क्वीन गई एच वन स्क्वायर पर और फर्दर अब ये पॉन और आगे नहीं बढ़ सकता। तो क्या करना चाहिए यहाँ पर ब्लैक को? अब वैसा इस पॉन को अगर एक कदम आगे पुश करना है तो यहाँ पर ब्लैक को अपने बिशप को इस इंपॉर्टेंट डायगोनल पर प्लेस करना ही होगा और उसका सबसे सिंपल सॉल्यूशन है इस ई पॉन को आगे पुश करना।
शायद बेटर भी होता, लेकिन यहाँ बिशप को ई सेवन स्क्वायर पर ले जाकर रीशफलिंग की कोशिश की ब्लैक ने, ताकि वो यहाँ एक स्ट्रॉन्ग डिफेंस बना सके अपने इस एच पॉन के लिए। लेकिन बिशप आया ई फोर स्क्वायर पर, बिशप डी सिक्स, क्वीन गई एफ थ्री स्क्वायर पर, पॉन पर डिफेंस भी हो गया, क्वीन एक्सचेंज की कोशिश भी है, लेकिन अगर क्वीन एक्सचेंज होती है तो व्हाइट के लिए इजी लाइफ हो जाएगी। बिशप टेक्स एफ थ्री, और मुझे नहीं लगता कि ये पॉन आराम से क्वीन प्रमोट होगा भी। हाँ, लेकिन तीन पॉन्स की लीड काफ़ी है यहाँ पर ब्लैक के लिए। लेकिन चलते हैं फ्रेंड्स गेम पर। यहाँ खेला गया क्वीन एच फोर, क्वीन के एच फोर स्क्वायर पर जाने के बाद किंग आया डी टू स्क्वायर पर, एच टू फाइनली पॉन आगे पुश हो ही गया है। किंग गया डी थ्री स्क्वायर पर, देन हुआ एफ फाइव, बिशप पर अटैक बना और बिशप पहुंचा सीधा ए एट स्क्वायर पर। ई फाइव, चलिए ई पॉन आगे पुश आ ही गया है और ब्लैक के किंग की सेफ्टी थोड़ी कॉम्प्रोमाइज होती है, लेकिन मेरे ख्याल से अब समय आ चुका था पॉन्स को आगे पुश करने का। F takes C five, bishop takes C five, queen गई जी टू स्क्वायर पर और पॉन पुश बनता है क्वीन, लेकिन ए फोर स्क्वायर पर पहले यहाँ Nihal Sarin ले ली। Queen B seven check, king गया एच सिक्स स्क्वायर पर, देन हुआ queen C six. Queen B three check तो किंग गया डी टू स्क्वायर पर, क्वीन बी टू चेक तो किंग गया डी थ्री स्क्वायर पर, क्वीन बी थ्री चेक। क्या Nihal Sarin हार मान चुके हैं? ऐसा लगता है कि वो गेम को ड्रॉ कराना चाहते हैं। किंग यहाँ से गया डी टू स्क्वायर पर, then queen B two check, king finally D three square पर और एक बार और चेक देनी है और यहाँ ये गेम ड्रॉ हो जाएगी। चेक तो यहाँ Nihal Sarin ने दी, लेकिन इस बार ए थ्री स्क्वायर से। चलो सीक्वेंस तो चेंज हुआ, यानी कि Nihal Sarin अभी इस गेम में फाइट करना चाहते हैं। किंग पहुंचा डी टू स्क्वायर पर, queen A two check, king D three, queen A seven. और फ्रेंड्स क्वीन के ए सेवन स्क्वायर पर आने के बाद क्या होने वाला है, यहाँ इस पॉन को प्रमोट करने की तैयारी थोड़ा मुश्किल है। क्वीन आई जी टू स्क्वायर पर, then queen A three check, king गया सी फोर स्क्वायर पर, देन हुआ क्वीन ई थ्री और यहाँ से अभी कोई प्रॉब्लम नहीं है, एफ पॉन को जरूर आगे पुश किया जा सकता है। वेल, बिशप आया एफ थ्री स्क्वायर पर, then king G seven, king D five थोड़ा क्वेश्चनेबल है, बिशप पर अटैक बन गया है और बाकी पीसेस यहाँ व्हाइट के किंग से काफ़ी दूर जा चुके हैं। किंग गया एफ सिक्स स्क्वायर पर, बिशप पर वैसे भी कोई प्रॉब्लम नहीं थी, क्वीन का डिफेंस था। क्वीन किंग सी फोर, then हुआ जी फाइव और फ्रेंड्स जी फाइव अब व्हाइट के लिए खतरे की घंटी है, क्योंकि जी पॉन अगले कदम में आगे पुश होकर बिशप पर अटैक बनेगा और उसके बाद तो मेरे ख्याल से ब्लैक डोमिनेट कर सकता है इजीली इस गेम को। बिशप ए एट यहाँ पहले ही व्हाइट ने कर लिया है, जी फोर हुआ तो जी पॉन कम से कम जी थ्री स्क्वायर तक, तो यानी कि पॉन पूरी तरह सुरक्षित हो चुका है यहाँ पर। Queen C six check, king G five, that's okay, white इससे ज़्यादा चेक्स नहीं दे सकता। क्वीन जी टू, देन हुआ एफ फोर और ब्लैक की पोजीशन और ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो चुकी है। अगले मूव में थ्रेट क्या है, इस एफ पॉन को आगे पुश करके नाइट और यहाँ इस क्वीन पर फॉक लगाने की है, तो क्वीन पहले ही एफ वन स्क्वायर पर प्लेस करनी पड़ी। मेरे ख्याल से यहाँ इस गेम में अब रेजिग्नेशन बनता था, लेकिन फिर भी थोड़ा संघर्ष करने की कोशिश करी यहाँ Jules ने। Nihal Sarin का मूव आया एफ थ्री का, नाइट पर अटैक बना और फाइनली काफ़ी देर के बाद इस नाइट को हटाना पड़ा सी वन स्क्वायर पर। और मुझे ऐसा लगता है कि काफ़ी मुश्किल हुई होगी यहाँ वाइट को इस नाइट को हटाने में, क्योंकि अब ब्लैक की क्वीन के लिए एक बहुत अच्छा रास्ता खुल चुका है। बिशप की जो अटैकिंग लाइन थी एच वन स्क्वायर पर वो डिस्कनेक्ट हो चुकी है ऑलरेडी, तो क्वीन यहाँ जी वन स्क्वायर पर गई ही गई। और अब क्वीन एक्सचेंज की कोशिश है, क्वीन एक्सचेंज होती है तो नई क्वीन प्रमोट हो जाएगी। तो यहाँ पर अब क्या कोई तरीका है वाइट के पास अपने इस नाइट का डिफेंस करने का? Nothing. Queen D three, then हुआ क्वीन टेक सी वन और वो भी एक चेक के साथ। शायद इसी पॉइंट पर रेजिग्नेशन बनता था, लेकिन फिर भी किंग गया डी फाइव स्क्वायर पर और इस बार सीरियसली बिशप पर अटैक है, लेकिन क्वीन एफ फोर यहाँ पहले Nihal Sarin ने किया। क्वीन गई एच सेवन स्क्वायर पर और कोशिश अभी भी वही है कि किसी भी तरह से इस एच वन के आगे पुश बढ़ने को रोका जा सके, लेकिन queen D four check, king गया यहाँ से सी सिक्स स्क्वायर पर, queen D six check, open king position है। फोर्सफुली अगर यहाँ क्वीन एक्सचेंज हो भी गई तो भी पॉन प्रमोट हो ही जाएगा। किंग गया यहाँ से बी फाइव स्क्वायर पर, then queen B eight check और इस चेक से बचने के लिए बिशप को बीच में लगाया और इसके बाद यहाँ ब्लैक ने सबसे पहले तो अपने उस पॉन को प्रमोट किया क्वीन पर। और यहाँ इस मूव के बाद अगर वाइट यहाँ क्वीन टेक्स एच वन के लिए जाता है तो ऑब्वियस है queen takes B seven and that's it, वो भी एक चेक के साथ, तो फोर्सफुली सारा सीक्वेंस चेकमेट तक पहुंचता है। तो यहाँ पहले हुआ क्वीन जी सेवन चेक और मुझे नहीं पता यहाँ आखिर वाइट ने इस मूव को क्यों चला है। यहाँ डायरेक्टली इस बिशप के ऊपर अपनी क्वीन को प्लेस कर दिया, फ्रस्ट्रेशन भरा मूव था। फाइनली कहा कि आप अपनी इस गेम को ले रख ही ले अपने पास। तो Nihal Sarin की एक शानदार जीत और रियली गेम ऑफ नर्व्स मैं इसे कह सकता हूँ। मुझे उम्मीद है आप सभी लोगों को भी अभिषेक उपाध्याय जी के द्वारा बताई गई ये गेम ज़रूर पसंद आई होगी। तो आप लोग इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे यूट्यूब चैनल Chess Guru को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपके कमेंट्स का मुझे बेहद इंतजार रहेगा। Thank you for watching and bye for now.